2024 में दुनिया के 10 सबसे ताकतवर passport, top 10 strongest passports in 2024। Number 10, Iceland. GDP 26 billion dollars, per capita income यानी कि लोगों की सालाना औसतन इनकम छप्पन हजार डॉलर्स। दोस्तों, Iceland एक छोटा सा जजीरा नुमा मुल्क है जो कि यूरोप के मगरिब में वाक़ है और यूरोप का ही हिस्सा समझा जाता है। ये जजीरा नुमा मुल्क काफी हद तक बर्फ से ढका हुआ है और यहाँ पर कुदरती हुस्न भी देखने से ताल्लुक रखता है। Iceland का पासपोर्ट दुनिया का दसवां सबसे मजबूत पासपोर्ट है, जिस पर आप दुनिया के एक सौ पिचासी ममालिक में बगैर इजाजत के यानी कि सिर्फ टिकट खरीद कर ही जा सकते हैं और इन ममालिक में अमरीका, बरतानिया, यूएई, जापान और पूरा यूरोपीय यूनियन भी शामिल है। Iceland एक ऐसा मुल्क है जिसके आठ मुख्तलिफ हिस्से हैं। चार लाख से भी कम आबादी के साथ ये यूरोप के सबसे कम आबाद ममालिक में से एक है। यहाँ पर ज्यादातर अफराद क्रिश्चियन हैं और इस्लाम तो यहाँ पर ना होने के बराबर है। इसके साथ साथ दुनिया के इस हिस्से की तरह यहाँ पर मजहबी आज़ादी भी बहुत ज्यादा है और कोई किसी की निजी जिंदगी में टांग नहीं अड़ाता। यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक की तरह यहाँ पर बेसिक एजुकेशन और हेल्थ बिल्कुल फ्री है और ये मुल्क अपनी बेतहाशा नेचुरल ब्यूटी की वजह से सयाहों के लिए एक जन्नत समझा जाता है, जिससे यहाँ की टूरिज्म इंडस्ट्री को बहुत ही फायदा पहुंचता है। इस मुल्क के कुदरती हुस्न की बड़ी वजह यहाँ पर मौजूद नेचुरल गीजर्स, वॉल्केनोज यानी कि आतिश फिशां पहाड़, सैंड और लावा के फील्ड्स, माउंटेन्स, ग्लेशियर रिवर्स और पोलर क्लाइमेट है। ये मुल्क सिर्फ आज से 800 साल पहले ही आबाद हुआ था, जिससे पहले यहाँ दुनिया के इस हिस्से में कोई भी नहीं रहता था। Iceland में रहने वाले लोग साल का औसतन छप्पन हजार डॉलर कमा लेते हैं, जो कि पाकिस्तानी करेंसी में एक करोड़ छप्पन लाख अस्सी हजार रुपए बन जाते हैं। नंबर नाइन, Latvia। सालाना जीडीपी चालीस billion dollars, per capita income चौंतीस हजार डॉलर्स। दोस्तों, Iceland के बाद दुनिया का नौवां सबसे ताकतवर पासपोर्ट Latvia का है, जो कि Iceland की तरह ही यूरोप का एक छोटा सा मुल्क है। इस मुल्क का पासपोर्ट स्लोवाकिया और स्लोवीनिया के साथ दुनिया का नौवां सबसे बेहतरीन पासपोर्ट है। इन तीनों ममालिक को मिलाकर द स्लोविक रिपब्लिक्स भी कहा जाता है। इस मुल्क के पासपोर्ट पर आप दुनिया के एक सौ छियासी ममालिक में बगैर वीजे के जा सकते हैं। Latvia एक ऐसा मुल्क है जिसका बड़ा हिस्सा बर्फ में ढका है और ये यूरोप के बाल्टिक रीजन में वाक़ है। ये रूस के करीब वाक़ ममालिक में से एक है जहां पर बर्फ से ढके हुए पहाड़ों का एक पूरा सिलसिला वाक़ है। Latvia की कुल आबादी सिर्फ और सिर्फ उन्नीस लाख नफूस पर मुश्तमिल है, जिनमें से ज्यादातर अफराद का ताल्लुक क्रिश्चियन मजहब पे है और यहाँ पर इस्लाम के मानने वाले बहुत ही कम हैं। इसके बावजूद भी इस मुल्क में मजहबी आज़ादी काफी ज्यादा है, क्योंकि सच बात तो ये है कि यहाँ के लोग मजहब को ज्यादा सीरियस लेते ही नहीं, इसीलिए जिसने जो फॉलो करना है वो करे। यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक की तरह यहाँ पर भी बेसिक एजुकेशन और हेल्थ बिल्कुल फ्री है और यहाँ का मखसूस माहौल सयाहों को सारा साल अपनी तरफ मुतवज्जा करता है। यहाँ पर सर्दी में दर्जा हरारत मनफी चौवालीस सेंटीग्रेड से भी ज्यादा गिर जाता है और बर्फ से ढके हुए समंदर के साथ होने की वजह से यहाँ पर मौसम काफी ज्यादा ठंडा रहता है।
यूरोपीय यूनियन का मेंबर होने की वजह से इस मुल्क को बहुत से मुआशी फायदे भी पहुंचते हैं और पिछले 25 सालों के दौरान इनकी मईशत ने काफी ज्यादा तरक्की की है। इस मुल्क को आज से सदियों पहले इस वक्त के जर्मनों और रूसियों ने आकर आबाद किया था और जंग अजीम अव्वल से पहले ये Germany का हिस्सा हुआ करता था। Latvia में लोग साल का औसतन चौंतीस हजार अमरीकी डॉलर्स कमा लेते हैं, जो कि पाकिस्तानी करेंसी में पिचानवे लाख बीस हजार रुपए बन जाते हैं। नंबर एट, Estonia. सालाना जीडीपी सैंतीस billion dollars, per capita income बयालीस हजार अमरीकी डॉलर्स। दोस्तों, दुनिया के बेहतरीन पासपोर्ट्स की लिस्ट में Estonia का पासपोर्ट आठवें नंबर पर आता है, जिसकी मदद से आपको दुनिया के एक सौ सतासी ममालिक में वीजा फ्री एक्सेस मिल जाती है। Estonia भी यूरोप का ही एक मुल्क है जिसकी कुल आबादी सिर्फ और सिर्फ चौदह लाख नफूस पर मुश्तमिल है और जिसका किनारा रूस और Latvia से लगता है। ये मुल्क कुल तेईस सौ से ज्यादा छोटे और बड़े जज़ायर पर मुश्तमिल है जो कि बाल्टिक सी में मौजूद हैं। आज का Estonia एक इंतहाई तरक्की याफ्ता मुल्क है जहां पर मौजूद कम टैक्स की वजह से यहां पर रहना यूरोप के दूसरे ममालिक के मुकाबले में काफी आसान है। Quality of life, education, press freedom, digitalization of public services और प्रीवेलेंस ऑफ टेक्नोलॉजी, यानी कि कितनी ज्यादा आसानी से टेक्नोलॉजी यहाँ पर मिल रही है, इस हिसाब से ये दुनिया के बेहतरीन ममालिक में से एक समझा जाता है। ये मुल्क दुनिया के सबसे पुराने आबाद इलाकों में से भी एक है, जहां पर आज से चौदह हजार साल पहले लोग आके आबाद हुए। यहाँ का मौसम अक्सर दरमियाना ही रहता है, जहां ना तो ज्यादा सर्दी होती है और ना ही ज्यादा गर्मी। ये दुनिया के सबसे सेक्युलर ममालिक में से एक है, जहां पर बड़ी आबादी का कोई मजहब नहीं है और इसके साथ यहाँ पर मजहबी आजादी भी हुकूमत की तरफ से ही दी जाती है, क्योंकि यहाँ पर आप अपनी मर्जी से अपना मजहब तब्दील करने की कोशिश नहीं कर सकते, आपको इसके लिए गवर्नमेंट की इजाजत चाहिए होगी। Estonia के लोग साल का औसतन बयालीस हजार अमरीकी डॉलर्स कमा लेते हैं, जो कि पाकिस्तानी करेंसी में एक करोड़ सत्रह लाख साठ हजार रुपए बन जाते हैं। नंबर सेवन, USA. सालाना जीडीपी तेईस ट्रिलियन अमरीकी डॉलर्स, पर कैपिटा इनकम इकहत्तर हजार अमरीकी डॉलर्स। दोस्तों, USA यानी कि अमेरिका का पासपोर्ट दुनिया में सातवां सबसे ताकतवर और बेहतरीन पासपोर्ट समझा जाता है, जिसकी मदद से आप दुनिया के एक सौ अट्ठासी ममालिक में बगैर वीजे के जा सकते हैं। अमेरिका बिलाशुबा दुनिया के सबसे मशहूर और सबसे ताकतवर ममालिक में से एक है और दुनिया के तमाम लोग ही ये शायद ख्वाहिश रखते हैं कि वो अपनी जिंदगी में एक दफा अमेरिका की सैर जरूर करें। तेईस ट्रिलियन डॉलर के जीडीपी के साथ अमेरिका की मईशत पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा ताकतवर है और अड़तीस करोड़ अफराद की आबादी के साथ ये दुनिया का चौथा सबसे बड़ा आबादी वाला मुल्क भी है। अमेरिका रकबे के लिहाज से भी दुनिया के सबसे बड़े ममालिक में से एक है और ये मुल्क मुख्तलिफ नेशन से मिलकर एक मुल्क बना है और दुनिया की तमाम अकवाम ही आपको यहाँ पर नजर आएंगी, जिनमें गोरों और कालों के बाद सबसे बड़ी तादाद चाइनीज, इंडियंस, मैक्सिकन्स और स्पेनिश लोगों की है। यहाँ पर सत्तर फीसद से ज्यादा आबादी क्रिश्चियन है, जबकि इस्लाम सिर्फ और सिर्फ एक इशारिया एक फीसद है। अमेरिका साइंस और टेक्नोलॉजी में पूरी दुनिया का सबसे बड़ा मरकज है और यहाँ पर मौजूद हार्वर्ड और एमआईटी जैसी यूनिवर्सिटियां दुनिया की सबसे बेहतरीन यूनिवर्सिटियां समझी जाती हैं। ये मुल्क दुनिया के सबसे आज़ाद ख्याल ममालिक में से एक है और अगर आप यहाँ पर कोई काम कर रहे हो, चाहे वो गलत हो या सही हो, अगर इससे किसी दूसरे को नुकसान नहीं पहुंचता तो आप ये काम कर सकते हैं। इसी वजह से ये मुल्क मजहब के मामले में बहुत ही ज्यादा आजाद ख्याल है, जिसकी बड़ी मिसाल यहाँ पर मौजूद चर्च ऑफ सैटन यानी कि शैतान का चर्च है। अमेरिका आज भी दुनिया के सबसे बड़े टूरिस्ट डेस्टिनेशंस में से एक है, जहां पर हर साल लाखों अफराद सैर करने आते हैं। ये मुल्क पॉप म्यूजिक और रैप म्यूजिक के साथ हर किस्म की मौसीकी का घर भी समझा जाता है और अक्सर मौसीकी के शौकीन हजरात यहाँ आकर ही अपना कैरियर शुरू करना चाहते हैं। अमेरिका के रहने वाले साल का औसतन इकहत्तर हजार अमरीकी डॉलर्स कमा लेते हैं, जो कि पाकिस्तानी करेंसी में एक करोड़ अट्ठानवे लाख अस्सी हजार रुपए बन जाते हैं। मगर खुश होने की जरूरत नहीं, क्योंकि अमरीका जितना महंगा हो चुका है उस लिहाज से ये कोई इनकम नहीं। नंबर सिक्स, Australia. सालाना जीडीपी एक अशारिया छह ट्रिलियन डॉलर्स, पर कैपिटा इनकम छप्पन हजार अमरीकी डॉलर्स। दोस्तों, Australia दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जो कि एक मुल्क भी है और बर्रे आज़म भी है। इस मुल्क का एक बड़ा हिस्सा मैदानों, सहराओं और जंगलात से भरा पड़ा है और यह मुल्क कुदरती वसाइल से माला माल है और यहाँ पर सचमुच में कुदरती वसाइल पाए जाते हैं, सिर्फ इनके मुआशरती उलूम की किताब में नहीं पाए जाते। खासतौर पर जो जानवर Australia में पाए जाते हैं वो अक्सर दुनिया के बाकी हिस्से में बहुत ही कम पाए जाते हैं, जिनमें सबसे मशहूर कैंगरू है। Australia की जंगली हयात आम साइज से बहुत ही बड़ी और खौफनाक होती है और ये जानवरों से इश्क करने वालों बायोलॉजिस्ट की तवज्जो का मरकज भी बनता है, जिसकी वजह से Australia का पासपोर्ट रखने वाले अफराद दुनिया के एक सौ नवासी ममालिक में बगैर वीज़े के जा सकते हैं। इस मुल्क की ताकतवर मईशत की बड़ी वजह यहाँ के नेचुरल रिसोर्सेज हैं और ये खासतौर पर पूरी दुनिया को लोहा, एल्यूमिनियम और लकड़ी बेचने की वजह से भी जाना जाता है। Australia में तकरीबन पाँच फीसद अफराद मुसलमान हैं, जबकि मुल्क की बड़ी आबादी का कोई मजहब नहीं है। इस मुल्क के कल्चर में दोस्ती और वफादारी बहुत ज्यादा अहमियत रखती है और यहाँ पर लोग साल का तकरीबन छप्पन हजार अमरीकी डॉलर यानी कि पाकिस्तानी एक करोड़ छप्पन लाख अस्सी हजार रुपए कमा लेते हैं। और दोस्तों, इस लिस्ट में मौजूद पासपोर्ट्स में से कौन सा पासपोर्ट आप लेना चाहेंगे, कमेंट सेक्शन में लिखकर हमसे शेयर जरूर करें। नंबर फाइव, Switzerland. जीडीपी 800 बिलियन अमरीकी डॉलर्स, पर कैपिटा इनकम सतहत्तर हजार अमरीकी डॉलर्स। दोस्तों, Switzerland दुनिया का सबसे खूबसूरत और पुरअमन मुल्क कहलाया जाता है और इसका पासपोर्ट दुनिया का पांचवा सबसे ताकतवर तरीन पासपोर्ट है, जिसकी मदद से आप बगैर वीजे के दुनिया के एक सौ नब्बे ममालिक में जा सकते हैं। ये एक लैंड लॉक्ड कंट्री है जिसके इर्द गिर्द इटली, फ्रांस, Germany, Austria और लिechtenstein मौजूद है। ये मुल्क यूरोप का दिल भी कहलाया जाता है और इसके बारे में मशहूर है कि इसकी खूबसूरती को देखकर वापस घर जाने का दिल नहीं करता, मगर वापस जाना पड़ता है क्योंकि Switzerland बहुत ज्यादा महंगा है। ये मुल्क तीन मुख्तलिफ किस्म के पहाड़ी सिलसिलों से मिलकर बनता है, जिनमें स्विस प्लेटो, Swiss Alps और द जोरा शामिल हैं। Switzerland में रहने वाले लोग साल का औसतन सतहत्तर हजार अमरीकी डॉलर तक कमा लेते हैं, जिसके हिसाब से ये दुनिया में सबसे ज्यादा औसतन सालाना इनकम वाले ममालिक में से एक है। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के हिसाब से ये दुनिया का सबसे खुशहाल मुल्क भी समझा जाता है, जिसकी नब्बे लाख आबादी में से सिर्फ छह फीसद मुसलमान और बाकी सभी या तो मसीही या फिर ला मजहब हैं। यूरोप के अक्सर ममालिक के बरक्स इस मुल्क में तालीम और सेहत की सहूलियात बिल्कुल भी फ्री नहीं है और अक्सर सर्विसेज आपको महंगे दामों प्राइवेट कंपनियों से हासिल करनी पड़ती हैं। ये एक इंतहाई खुशहाल और हाई टेक मुल्क है जो कि अक्सर दुनिया का सबसे कम करप्ट मुल्क भी समझा जाता है, क्योंकि इसी की वजह से दूसरे बहुत से ममालिक में करप्शन होती है। इस मुल्क में दुनिया की सबसे बड़ी फार्मा कंपनियां भी मौजूद हैं, जिनमें नोवार्टिस और रोचे भी शामिल हैं। Switzerland यूरोप का सबसे ज्यादा इनोवेटिव कंट्री भी कहलाया जाता है। अगर आप Switzerland के बारे में एक डिटेल से मुकम्मल वीडियो देखना चाहते हैं तो वो हमारे चैनल पर पहले ही मौजूद है, जिसका लिंक आज की वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। Number four, United Kingdom. GDP तीन अशारिया एक ट्रिलियन डॉलर्स, औसतन सालाना इनकम पचास हजार अमरीकी डॉलर्स। दोस्तों, बरतानिया दुनिया के सबसे मशहूर और ताकतवर तरीन ममालिक में से एक है और इसके पासपोर्ट पर आप दुनिया के एक सौ इक्यानवे ममालिक का सफर कर सकते हैं। बरतानिया माजी में दुनिया का वो वाहिद मुल्क था जिसका कब्जा दुनिया के बड़े से बड़े मुल्क पर मौजूद था, जिनमें से एक खुद अमरीका भी था। बरतानिया की हुकूमत को largest empire in the history का नाम दिया जाता है और आज ये चार ममालिक इंग्लैंड, स्कॉटलैंड, वेल्स और नॉर्दर्न Ireland पर मुश्तमिल है, जबकि तकरीबन बीस ममालिक आज भी ऐसे हैं जो किसी ना किसी तरह इस पर भरोसा करते हैं। बरतानिया में पूरी दुनिया के अफराद आके रहते हैं, जबकि मुसलमानों की तादाद सिर्फ सात फीसद है और यहाँ पर बीस फीसद अफराद क्रिश्चियन हैं, जबकि मुल्क की साठ फीसद आबादी किसी मजहब पर यकीन नहीं रखती। इस मुल्क में तालीम काफ़ी सस्ती जबकि सेहत की सहूलियात काफ़ी ज़्यादा महंगी हैं और यहाँ पर चालीस फीसद से ज़्यादा अफराद के पास मास्टर्स की डिग्री है, जो कि दुनिया में सबसे ज़्यादा है। बरतानिया एक इंतहाई खूबसूरत मुल्क है और दुनिया का ये खित्ता हर वक्त बेहतरीन मौसम का मुल्क होता है। यूरोपियन यूनियन छोड़ देने के बाद बरतानिया में अचानक ही महंगाई और अफरात ज़र में इजाफा हुआ है और आज का यूके इतना पुरकशिश नहीं रहा जितना आज से बीस साल पहले होता था। इसके बावजूद ये आज भी दुनिया में फैशन और फिल्म इंडस्ट्री का गढ़ समझा जाता है और दुनिया के बहुत से लोग आज भी बरतानिया जाने को प्रेफर करते हैं। नंबर थ्री, Ireland. सालाना जीडीपी पाँच सौ चार billion dollars, per capita income अस्सी हजार अमरीकी डॉलर्स। दोस्तों, Ireland का पासपोर्ट दुनिया का तीसरा सबसे ताकतवर पासपोर्ट है, जिस पर आप दुनिया के एक सौ बानवे ममालिक बगैर वीजे के जा सकते हैं। ये नॉर्दर्न Ireland के साथ एक जजीरे पर मुश्तमिल है। ये जजीरा नुमा मुल्क सरसब्ज़ शादाब पहाड़ों और वादियों से ढका है और इस तरह के कुदरती हुस्न से माला माल है। इस मुल्क में ज्यादातर अफराद सफ़ेद फार्म हैं जो कि अपने लाल बालों की वजह से मशहूर हैं और Ireland के शुमाली और जनूबी हिस्सों के बीच में शदीद नफरत पाई जाती है। इसकी असल वजह यह है कि आज से 200 साल पहले ये दोनों मुल्क ही एक मुल्क हुआ करते थे, मगर जिस तरह इंडिया टूट के अलहदा हो गया, इसी तरह Ireland भी टूट के दो हिस्से में बट चुका है। 50 लाख आबादी के साथ इस मुल्क में 70 फीसद अफराद सख्त किस्म के क्रिश्चियन हैं और मुसलमान या ना होने के बराबर हैं। Ireland में रहने वालों की पर कैपिटा इनकम यानी कि औसतन सालाना इनकम अस्सी हजार अमरीकी डॉलर्स के लगभग है, जो कि पाकिस्तानी दो करोड़ चौबीस लाख रुपए के बराबर है, जो कि इस हिसाब से इसे दुनिया के सबसे खुशहाल ममालिक में से एक बनाता है। और high value of foreign investment यानी कि बाहर के ममालिक से यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कितनी आती है, इस मामले में ये दुनिया भर में नंबर वन पर है। पर कैपिटा जीडीपी के हिसाब से भी यहाँ की मईशत दुनिया की बेहतरीन मईशत है। इस मुल्क में बेसिक हेल्थ और एजुकेशन बिल्कुल फ्री है, जो कि हुकूमत की तरफ से मिलती है और बाकी आपको प्राइवेट हासिल करनी पड़ती है। नंबर टू, Sweden. सालाना जीडीपी 640 billion dollars, per capita income बासठ हजार अमरीकी डॉलर्स। दोस्तों, Sweden यूरोप के शदीद शुमाल में वाक़ एक मुल्क है जिसका पासपोर्ट दुनिया में दूसरा सबसे ताकतवर पासपोर्ट है, जिस पर आप बगैर वीजे के दुनिया के एक सौ तिरानवे ममालिक का सफर कर सकते हैं। इसका बॉर्डर नॉर्वे, फिनलैंड और डेनमार्क के साथ लगता है और ये यूरोप का पांचवां सबसे बड़ा मुल्क भी है। इस मुल्क की आबादी एक करोड़ है, जिसमें से सिर्फ दो फीसद मुसलमान हैं। मुल्क की एक बड़ी तादाद ईसाई है। यह मुल्क दुनिया में सबसे ज्यादा दो लाख अड़सठ हजार पाँच सौ सत्तर आइलैंड्स यानी कि जजीरों पर मुश्तमिल है और इसकी कोस्ट लाइन यानी कि इसका साहिल समंदर सत्रह सौ किलोमीटर लंबा है। आज का Sweden दुनिया के सबसे ज्यादा तरक्की याफ्ता ममालिक में से एक है और यहाँ के बाशिंदों के लिए यूनिवर्सल हेल्थ केयर और टेरिटरी एजुकेशन बिल्कुल फ्री है। ये मुल्क अपने रहने वालों के दरमियान बराबरी के हिसाब से भी दुनिया में सबसे आगे है, ताहम यहाँ पर इस्लाम से नफरत निस्बतन ज्यादा पाई जाती है। Sweden के लोग पूरी दुनिया के सबसे ज्यादा लंबे कद वाले अफराद माने जाते हैं और यहाँ पर बानवे फीसद आबादी के बाल सुनहरे और आंखें नीली पाई जाती हैं। इस वजह से ये मुल्क बेहतरीन सुपर मॉडल्स पैदा करने की जैसे भी जाना जाता है। Sweden में रहने वालों की साल की औसतन इनकम बासठ हजार अमरीकी डॉलर्स है, जो कि पाकिस्तानी करेंसी में एक करोड़ तिहत्तर लाख साठ हजार रुपए बन जाते हैं। नंबर वन, Germany. जीडीपी चार अशारिया तीन ट्रिलियन अमरीकी डॉलर्स, पर कैपिटा इनकम साठ हजार अमरीकी डॉलर्स। दोस्तों, Germany का पासपोर्ट दुनिया का सबसे ज्यादा ताकतवर पासपोर्ट समझा जाता है, जिस पर आप बगैर वीजे के दुनिया के एक सौ चौरानवे ममालिक में से एक सौ चौरानवे ममालिक का सफर कर सकते हैं। Germany अमेरिका की तरह एक इकोनॉमिक जाइंट है और दुनिया की बेहतरीन मईशतों में से एक है। खासतौर पर यहाँ की बनी हुई गाड़ियां और दूसरी मशीनरी पूरी दुनिया में बेहतरीन क्वालिटी की अलामत समझी जाती हैं। ये मुल्क रूस के बाद यूरोप में सबसे ज्यादा आबादी वाला मुल्क भी है। Germany यूरोप के बीच में वाक़ है और इसका border Denmark, Poland, check Republic, Austria, Switzerland, France, Luxembourg, Belgium और नीदरलैंड के साथ दो समुद्रों से भी लगता है। Germany में लोग हजारों सालों से रह रहे हैं। यहाँ के रहने वाले लोग हमेशा से ही जंगजू समझे जाते रहे हैं। ये मुल्क अपनी एल्प्स यानी कि माउंटेन से घिरा हुआ है और ये एल्यूमिनियम, आयरन और कोल, potash, timber, lignite, uranium, copper, natural gas, salt और निकल के कुदरती वसाइल से भी माला माल है और यहाँ पर यह वसाइल सचमुच पाए जाते हैं। Germany का क्लाइमेट दरमियाना है, मगर शदीद हालात में यहाँ पर आज तक मनफी सेंटीग्रेड नहीं रिकॉर्ड किया गया। ये मुल्क दुनिया के सबसे कम करप्ट ममालिक में से एक है और ये दुनिया का थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर यानी कि चीजें बनाकर बाहर बेचने वाला मुल्क भी है। इस मुल्क में दुनिया की सबसे मशहूर कंपनियां भी मौजूद हैं, जिनमें से कुछ बड़े नाम BMW, Adidas, Volkswagen, Siemens, Porsche, Audi, Puma और ह्यूगो बॉस शामिल हैं। Germany के लोग इंतहाई संजीदा और मेहनती समझे जाते हैं और यहाँ की टूरिस्ट इंडस्ट्री भी दुनिया भर में बेहतरीन है, जहाँ पर साल के चार अशारिया दो मिलियन लोग यानी कि बयालीस लाख अफराद आते हैं। ये दुनिया का एट्थ मोस्ट विजिटेड कंट्री भी है और यहाँ पर मौजूद कदीम और आलिशान कैसल्स यानी कि महल भी सालाना लाखों लोग देखने आते हैं। तो दोस्तों, ये थे दुनिया के 10 सबसे मजबूत पासपोर्ट वाले ममालिक। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करके FaceBook और व्हाट्सएप पर अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और मजीद जबरदस्त वीडियोस के लिए TalkShawk के चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें।